नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS channel पे। आज मैं आपको यहाँ पर aps का जो अभी हाल में exam हुआ है उसके बाद उसके cutoff के बारे में यहाँ बताऊँ कितनी cutoff जाने वाली है। तो उसका भी अपना एक एनालिसिस है, उस एनालिसिस के बेस पे cutoff बताया जाएगा आपको यहाँ पर। और अगर आप cutoff के अंदर आ रहे हैं या एक दो नंबर ऊपर नीचे हैं तो आप लोग शॉर्ट हैंड की जो तैयारी कर रहे होंगे, हालांकि सभी बच्चे कर रहे होंगे शॉर्ट हैंड, जो भी कुछ बच्चों का हो चुका होगा शॉर्ट हैंड काफ़ी अच्छा हो चुका होगा, कोई बच्चे शुरुआत में या बीच में कहीं होंगे तो वो बच्चे बहुत तेज़ी से करें क्योंकि date भी आ गई है और आप लोग जान ही रहे हैं अप्रैल में इसका शॉर्ट हैंड का शेड्यूल है कि शॉर्ट हैंड और टाइपिंग करा ली जाएगी। तो टाइम कम है क्योंकि शॉर्ट हैंड थोड़ा टाइम टेकन प्रोसेस होता है। तो आप यहाँ पर देख लीजिए जो aps का जो exam हुआ है, जो कि जो कि सात तारीख को अभी हुआ है, उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन जो 150 क्वेश्चन आए थे तीन सेक्शन में डिवाइड थे और सभी जो क्वेश्चन थे वो बहुत ही मॉडरेट टाइप थे, मतलब एवरेज टाइप के क्वेश्चन आए थे। बहुत बच्चों ने जैसे कि कंप्यूटर का सेक्शन हम लोग देखते हैं, हिंदी का सेक्शन देखे और जीएस का सेक्शन देखे, तो उसमें सबसे जो अच्छा सेक्शन था वो वो था हिंदी का। लेकिन जब हिंदी के जब क्वेश्चन बच्चे करके बाहर निकले, जब उनसे बात की गई तो उनको पता चला कि जो कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो उनको लग रहा था कि सही है, कुछ क्वेश्चन गलत भी उसमें हुए। कंप्यूटर का जो क्वेश्चन क्वेश्चन कंप्यूटर क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छे क्वेश्चन आए थे उसमें। जो बच्चे कंप्यूटर से कंप्यूटर ट्रेड से जुड़े हुए हैं या कंप्यूटर में जिन लोगों ने ओ लेवल वगैरह कर रखा है या ट्रिपल सी जिनके खासकर जिन्होंने ओ लेवल कर रखा है, उन लोगों ने थोड़ा सा अच्छा स्कोर किया है। और जो थोड़ा ज़्यादा टच में नहीं रहते हैं उन्होंने उनका पेपर थोड़ा सा ठीक ठाक हुआ लेकिन बहुत अच्छा नहीं हुआ है। तो उस हिसाब से जो एनालिसिस किया जा रहा है कि ओवरऑल देखा जाए तो पेपर कुल मिला के ठीक ही आया था लेकिन एवरेज आया था। तो cutoff कितनी जाने वाली है विभिन्न विभिन्न कैटेगरियों में उसको हम यहाँ बता देते हैं। अगर आप उस कैटेगरी उस उसमें आ जाते हैं तो आप उसको जो है बिल्कुल दिमाग में बिल्कुल फ्री होकर आप बिल्कुल तैयारी करिए, आपका हो जाएगा। तो cutoff देखिए यहाँ पर जो जनरल की cutoff है जो जाने वाली है आपकी, वो लगभग आपकी 85 से 90 के बीच में रहने वाली है यहाँ पर cutoff. इससे नीचे की आप बहुत कम एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा वेरिएशन आपको देखने को नहीं मिलेगा कि आप ये सोच रहे हो 85 हम बता रहे हैं तो चली गई आपकी वहाँ पर 75 चली गई या 80 से नहीं चली गई, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। फिर यहाँ पर देखेंगे ओबीसी की जो cutoff जाने वाली है आपकी, वो आप जानते ही हैं कि जो जनरल कैटेगरी की जो cutoff होती है ओबीसी cutoff सेम ही जाती है। तो ये cutoff भी 85 से 90 के मिड में ही रहने वाली है, इसी के आसपास रहेगी, इसको देखेंगे। फिर हम लोग यहाँ पर देखेंगे एससी की जो cutoff है, एससी की cutoff में बहुत ज़्यादा डिफरेंस अब आजकल नहीं देखने मिला, अच्छा खासा बहुत पहले डिफरेंस देखने को मिलता था। और वो ये चीज़ सेम ही रहेगी। यहाँ पर देखेंगे हम लोग जो एस सी cutoff है 78 से 82 के मीटर, बहुत ज़्यादा वेरिएशन इसमें देखने को आ, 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 नहीं देखने को इसमें आ, मिलेगा। देखेंगे बहुत ज़्यादा चार तीन या चार नंबर का डिफरेंस रहता है, ऐसे ही डिफरेंस रहता है, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको एक, एक, एक और बता देता हूँ, जो ई डब्ल्यू एस में जो बच्चे भरते हैं, ठीक है ना, तो ई डब्ल्यू एस वाले बच्चे भी क्या करेंगे, उनका जो कट ऑफ जाने वाली उनकी भी लगभग 85 से 90 के एक दो नंबर हो सकता है कि तिरासी चौरासी के आसपास चला जाए, बहुत ज़्यादा इसलिए मान के चलिए इतना है तो आप बिल्कुल सेफ है, बिल्कुल आराम से बिल्कुल फ्री होकर आप बिल्कुल बिल्कुल ये बिना टेंशन लिए कि मेरा होगा कि नहीं होगा, कि आगे बढ़ें कि करें कि ना करें, मन लगा करें कि ना करें, तो वो तो बिल्कुल आप बिल्कुल अगर इसके आसपास एक दो नंबर भी ऊपर नीचे हैं तो आप बिल्कुल कोई टेंशन मत लीजिए, बिल्कुल लगे रहिए उसके अंदर, ठीक है ना। फिर उसके बाद देखिए एस टी की जो कट ऑफ है ये अच्छी खासी जाती चली जाती है नीचे, तो इनकी कट ऑफ जो एस टी की जाने वाली है वो सेवेंटी से सेवेंटी फाइव के आसपास जाएगी। और जो वुमेंस की जो कट ऑफ है उनकी कट ऑफ जो जाएगी वो लगभग आपकी जाएगी 78, इनकी भी लगभग आसपास यही कट ऑफ रहने वाली है। तो जिनकी कट ऑफ इसके अंदर है, जितना मैं बता, जो रेंज मैंने बताई है वो वो जितनी इस रेंज के अंदर जो बच्चे आ रहे हैं वो सभी के सभी अपनी तैयारी जो स्टेनो की है वो स्टे, आप अभी स्टेनो पे फोकस करें। अभी जो इसके इसके तीन चरण होने थे, पहला चरण हो गया है, एक चरण आपका जो स्टेनो का, तीसरा जो चरण है वो कंप्यूटर का प्रैक्टिकल का जो exam है उसका कोई date वगैरह अभी नहीं आई है, उसमें आप कर ही लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मेन जो है वो है स्टेनो। तो स्टेनो पर अगर आप फोकस बहुत अच्छे से कर पा रहे हैं और अगर अच्छा कर रहे हैं तो आप हंड्रेड परसेंट मान के चलिए कि अगर आप इस कट ऑफ cutoff में तो आपका सिलेक्शन श्योर है कि हो ही जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ जो मैंने cutoff आपको बताया होगा तो आप इस cutoff से काफ़ी संतुष्ट होंगे, और जो बच्चे इसके अंदर आ रहे हैं, जो भी बच्चे एक दो नंबर पर नीचे वो अपना बिल्कुल निर्भीक होकर तैयारी करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।